नीले गगन के तले धरती का प्यार पले।
अप्सराओं जैसी खूबसूरती, बेहद स्टाइलिश और कमसिन दिखने वाली एक अभिनेत्री।
तुम मगर साथ देने का वादा करो, मैं यूं ही
60 और 70 के दशक की एक ऐसी हीरोइन जिन्होंने शादीशुदा और दो बच्चों की मां होने के बाद फिल्मों में एंट्री की और सिल्वर स्क्रीन पर अपनी अदाओं के जलवे बिखेरे।
किसी पत्थर की मूरत से मोहब्बत का इरादा है।
जिनकी पहली ही फिल्म सुपरहिट साबित हुई और उनकी खूबसूरती और अदाओं का हर कोई दीवाना बन गया।
थोड़ा रुक जाएगी तो तेरा क्या जाएगा, नैन भर के देख लेंगे चैन आ जाएगा।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि इनकी जिंदगी इतनी उतार चढ़ाव भरी रही कि ना पर्सनल लाइफ में सुकून मिला और ना ही इनकी प्रोफेशनल जिंदगी किसी अंजाम तक पहुंच सकी।
के गायूं आज मेरे दिल रात गुजरे सुबह न आ।
क्या आप मानेंगे कि महंगे कपड़े पहनने वाली, विदेशी गाड़ियों में घूमने वाली और लाखों रुपए कमाने वाली ये हीरोइन कुछ ही सालों बाद ऐसी बर्बाद हुई कि करियर खत्म हो गया और एक फिल्म ब्रोकर ने इन्हें वो सब भी करने पर मजबूर कर दिया जो कि किसी के लिए भी शर्म की बात कही जाती है।
तकदीर ने मेरे साथ ड्रामा खेला है।
क्या मतलब?
मैं अब शेखर बाबू की हो गई हूँ।
और क्या आप यकीन करेंगे कि महज 33 साल की उम्र में जब इनकी मौत हुई तो इनके पार्थिव शरीर को अर्थी तक नसीब नहीं हुई और ठेले पर रखकर इनके शव को श्मशान घाट तक ले जाया गया।
जिन्हें हम भूलना चाहें वो अक्सर याद।
तो कौन थी ये बदनसीब अदाकारा, किस किस से मिले धोखे ने इन्हें इस कदर बर्बाद कर दिया और क्यों इतनी दर्दनाक रही इनकी मौत? बताएंगे और भी बहुत कुछ, आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं फिल्मी बातें।
मेहरबानी करके राजेश की बात न कीजिए।
क्यों?
मैंने शादी कर ली है।
दोस्तों, बॉलीवुड में कई सितारे आते हैं और चले जाते हैं। कुछ फिल्मी पर्दे पर अपनी जगह बनाने में कामयाब होते हैं तो कुछ गुमनामी में खोकर रह जाते हैं या उनकी जिंदगी एक दर्दनाक मोड़ पर जाकर खत्म हो जाती है। ऐसी ही एक अदाकारा रही विम्मी।
राजेश, मैं तुम्हें कैसे समझाऊं ये सब किस तरह हो गया।
वो अभिनेत्री जिन्होंने 60-70 के दशक में बॉलीवुड की कुछ फिल्मों में काम किया, लेकिन उनकी जिंदगी इतनी उतार चढ़ाव भरी रही कि ना पर्सनल लाइफ में उन्हें सुकून मिला और ना ही प्रोफेशनल लाइफ किसी अंजाम तक पहुंच सकी।
शाम के रंग में रंग गई शाम।
और न मेरा दूजा।
विम्मी, जिन्होंने अपनी पहली ही फिल्म हमराज में सुनील दत्त और राजकुमार जैसे सितारों के साथ काम किया था, भला उन्हें कोई कैसे भूल सकता है, लेकिन अफसोस कि दुनिया उन्हें बहुत जल्द भूल गई।
जो दिल की धड़कने समझे न आंखों की जुबान समझे।
नीले गगन के तले धरती का प्यार पले बेहद पॉपुलर हुआ था और आज भी है।
नीले गगन के तले धरती का प्यार पले।
पर इसे किस्मत कहिए या अपने गलत फैसलों से खराब हुई उनकी जिंदगी कि पहले इनके घर वाले इनसे रूठे, फिर ससुराल वाले, फिर पति, फिर फिल्मी दुनिया के आका और फिर किस्मत भी इनसे इस कदर रूठ गई कि जिंदगी ही खत्म हो गई और ये इस दुनिया को अलविदा कह गई।
ऐसे ही जग में आती है सुबहें, ऐसे ही शाम ढले।
विमी का जन्म 1940 के दशक की शुरुआत में पंजाब के एक सिख परिवार में हुआ था, जिनका नाम रखा गया था विमलेश। आजादी के बाद इनका परिवार मुंबई शिफ्ट हो गया। यहाँ विमलेश ने मुंबई के प्रसिद्ध सोफिया कॉलेज से मनोविज्ञान में ग्रेजुएशन पूरा किया। इसके बाद ये रेडियो में अनाउंसर की जॉब करने लगी। इसी दौरान विम्मी की जिंदगी में आए कोलकाता के एक व्यापारी परिवार के लड़के शिव अग्रवाल, जिनसे विम्मी को प्यार हो गया और दोनों ने शादी कर ली। विम्मी ने ये शादी अपने परिवार वालों की मर्जी के खिलाफ जाकर की थी, क्योंकि वो विम्मी को आगे करियर बनाने के लिए कह रहे थे और फिलहाल शादी करने से मना कर रहे थे।
तुम इतनी आजाद हो गई, सब कुछ अपने आप कर लिया। आजादी का यह मतलब है अपनों को अपना और बड़ों को बड़ा ना समझा जाए, घर की इज्जत का ख्याल ना रखा जाए।
विम्मी को शादी के बाद 1961 में एक बेटा हुआ और 1963 में इन्होंने एक बेटी को जन्म दिया। अब तक सब कुछ ठीक चल रहा था। विम्मी के पति एक अमीर घराने से थे और कोलकाता में होने वाली पेज थ्री पार्टियों में अपनी खूबसूरत पत्नी के साथ जाया करते थे। इसी दौरान उनकी मुलाकात हिंदी सिनेमा के महान संगीतकार रवि से हुई। रवि ने जब विम्मी को शिव की पत्नी के तौर पर जाना तो वो हैरान रह गए, क्योंकि वो बेहद खूबसूरत और बिंदास दिखती थीं।
मोहब्बत नाम है और दिल जलों के दिल में रहते हैं।
हमें ना भूलना, हम भी उसी महफिल में रहते हैं।
My foot.
My heart.
बताते हैं कि म्यूजिशियन रवि ने पति पत्नी को मुंबई आने का न्योता दिया और कहा कि विम्मी को तो फिल्मों में अच्छा काम मिल जाएगा। कुछ दिनों बाद जब शिव और विम्मी मुंबई पहुंचे तो रवि ने इनकी मुलाकात जाने माने फिल्म मेकर बी आर चोपड़ा से कराई और पहली नजर में ही चोपड़ा साहब को विम्मी भा गईं। फिर क्या था, हाथों हाथ उन्हें फिल्म मिल गई और ये फिल्म थी हमराज।
कुछ नहीं बेटे, चलो तुम्हें छोड़ा।
बताते हैं कि चोपड़ा साहब ने एक कॉन्ट्रैक्ट बनाया और अपनी अगली तीन फिल्मों के लिए विम्मी को साइन कर लिया। इसमें फिल्म हमराज में लीड एक्टर सुनील दत्त थे और विम्मी की ये पहली फिल्म थी। एक ऐसी हीरोइन जो पहली फिल्म में ही बड़े कलाकारों के अपोजिट लीड रोल में आई थी और दो बच्चों की मां होने पर भी फ्रेश और खूबसूरत छरहरी काया की मल्लिका थी। ये खबर अखबारों में तैरने लगी। फिल्म मेकर्स विम्मी को अपनी फिल्म में लेने के लिए लाइन लगाने लगे क्योंकि वो थी ही गजब की खूबसूरत और स्टाइलिश। लेकिन विम्मी अभी किसी और प्रोड्यूसर की फिल्म नहीं कर सकती थी क्योंकि चोपड़ा साहब के साथ उनका तीन फिल्मों का कॉन्ट्रैक्ट हुआ था। इसके बाद ही वो किसी और की फिल्म कर सकती थी। लेकिन कहते हैं कि तब विम्मी के पति के मन में लालच आ गया और वो बी आर चोपड़ा पर करार तोड़ने का दबाव बनाने लगे। उन्होंने इस तरह की चालबाजियां करनी शुरू की कि पत्नी को लेकर कोलकाता चले गए और खबर भिजवा दी कि उनकी पत्नी आउटडोर शूट के लिए नहीं जा सकती। बताते हैं कि चोपड़ा साहब फ्लाइट से कोलकाता पहुंचे और शिव की मर्जी के मुताबिक कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया। तब जाकर फिल्म हमराज की शूटिंग पूरी हो पाई। वहीं इस बीच एक घटना ये भी घटी कि विम्मी और इनके पति को पारिवारिक बिजनेस से निकाल दिया गया क्योंकि विम्मी के ससुराल वालों को बहू का फिल्मों में काम करना पसंद नहीं था और वो शुरू से ही मना कर रहे थे। हमराज 1967 में रिलीज हुई और ब्लॉकबस्टर साबित हुई और इसने बॉक्स ऑफिस पर भी तहलका मचा दिया।
न मुंह छुपा के जियो और न सर झुका के जियो।
इस फिल्म की कामयाबी ने विम्मी को भी रातों रात स्टार बना दिया और उनके सामने फिल्मों की लाइन लग गई।
घटा में छुप के सितारे फना नहीं होते।
बताया जाता है कि फिर तो विम्मी के लालची पति ने विम्मी की फीस बढ़ाकर उस दौर की बड़ी अभिनेत्रियों से भी ज्यादा कर दिया और एक फिल्म के लिए तीन लाख रुपए मांगने लगे। विम्मी के पैसों की डील उनके पति शिव ही किया करते थे, पर इस लालच का नतीजा ये हुआ कि फिल्म मेकर्स विम्मी से कतराने लगे और धीरे धीरे पीछे हटने लगे। 1968 में विम्मी की फिल्म आई आबरू, इसमें विम्मी के साथ थे एक नए हीरो दीपक कुमार।
शैतान, अब तो मैं तुम्हें निकाल कर ही छोड़ूंगी। निकल जाओ यहाँ से।
निकल जाता हूँ, निकल जाता हूँ। पहले आपको एग्जामिन तो कर लूँ।
जाओगे या नहीं?
कैसे जाऊँ? आप तो जानती हैं डॉक्टर मरीज का गहरा संबंध होता है।
संबंध के बच्चे,
मैंने तो बीमारी का बहाना किया था।
फिल्म बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुई और इससे भी विम्मी का भाव गिरने लगा। 1969 में पंजाबी फिल्म नानक नाम जहाज है में विम्मी ने लीड रोल निभाया।
इस फिल्म को नेशनल अवार्ड भी मिले, लेकिन इससे विम्मी को कोई खास फायदा नहीं हुआ क्योंकि ये एक क्षेत्रीय भाषा की फिल्म थी। करियर का ग्राफ गिरता देख विम्मी ने कुछ फिल्मी मैगजीन्स के लिए बिकनी में हॉट फोटो शूट भी कराए और फीस भी घटा दी। इसके बाद उन्हें कुछ फिल्में तो मिली, लेकिन एक भी फिल्म हिट नहीं हो पाई और विम्मी का करियर गिरता चला गया। 1971 में वो शशि कपूर के साथ फिल्म पतंगा में नजर आई, लेकिन ये फिल्म भी नहीं चल पाई।
थोड़ा रुक जाएगी तो तेरा क्या जाएगा, नैन भर के देख लेंगे चैन आ जाएगा।
इसी साल उनकी दो और फिल्में गुड्डी और कहीं यार कहीं पार भी आई, लेकिन इनमें भी विम्मी का रोल इतना बड़ा नहीं था कि इससे उनको कोई खास फायदा मिल सकता। 1974 में आई फिल्म वचन में उन्होंने हेवी मेकअप और महंगे वार्डरोब का खूब सहारा लिया, लेकिन ये भी उनके काम नहीं आ सका। बताते हैं कि पति के कहने पर उन्होंने फिल्मों में खूब नुमाइश भी की, लेकिन ये हथकंडा भी जब काम नहीं आया तो पति पत्नी में झगड़े और आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया। बताते हैं कि विम्मी के पति शिव फिल्मी दुनिया की चकाचौंध में इस कदर आकर्षित थे कि वो विम्मी पर फिल्मों में टिके रहने के लिए कई तरह से दबाव बनाते थे, क्योंकि उन्हें पैसे की कुछ ज्यादा ही भूख थी और वो चाहते थे कि विम्मी ज्यादा से ज्यादा फिल्में करें, चाहे वो फिल्म कैसी ही क्यों ना हो। और फिर पति से झगड़े इस कदर बढ़े कि वो पत्नी को छोड़कर कोलकाता वापस चले गए। इसका भी विम्मी के करियर पर बुरा असर पड़ा। विम्मी ने उस जमाने के कई सुपरस्टार्स के साथ काम किया था, पर एक वक्त ऐसा आया कि कोई भी उनके पास नहीं था। यहाँ तक कि विमी को कौन सी फिल्म करनी चाहिए या नहीं, ये सब भी विमी के पति ही तय किया करते थे। पति की वजह से उनका स्टारडम कम होने लगा था। इससे तंग आकर विमी अपने पति से पहले अलग रहने लगी थी, लेकिन पति की वजह से उनकी जो छवि धूमिल हुई उससे उनके करियर पर काफी असर पड़ा और फिल्म मेकर उनसे कतराने लगे। एक समय वो भी आया जब विम्मी को फिल्में मिलनी बंद हो गईं, जिससे उनके पास न तो कोई इमोशनल सपोर्ट बचा और न ही प्रोफेशनल। काम ना मिलने की वजह से विमी आर्थिक तंगी का शिकार हो गईं, लेकिन इससे भी बुरा तो तब हुआ जब विमी ने कई प्रोड्यूसरों से आर्थिक मदद मांगी और सभी ने इनकार कर दिया। इसके बाद तो विमी की माली हालत और भी बुरी होती चली गई। पति ने साथ छोड़ ही दिया था। आखिर में विमी के पति ने अपने माता-पिता के कहने पर उनको तलाक भी दे दिया। तलाक के बाद विमी बिल्कुल अकेली रह गई थी। वो बेहद खूबसूरत थीं, लेकिन उनकी एक्टिंग स्किल ज्यादा अच्छी नहीं थी। ऐसे में भला सिर्फ खूबसूरती कब तक साथ देती। फिर तो छोटे-मोटे रोल मिलने भी बंद होते गए। एक वक्त पर जिस हीरोइन के फिल्म में होने से फिल्म हिट होने की गारंटी मानी जाती थी, बाद में उस हीरोइन को ही फिल्मों के लाले पड़ गए और जो बची-खुची फिल्में रिलीज हुई वो भी फ्लॉप होती गईं।
आर्थिक तंगी के कारण विमी को अपना बंगला भी छोड़ना पड़ा जिसमें वो रह रही थीं और महंगी गाड़ियां भी बिक गईं। आगे चलकर विमी को शराब की लत भी लग गई। फिर पता चला कि कोई चारा न देख वो एक फिल्म ब्रोकर जॉली के साथ रहने लगी, जिसने विमी को इमोशनल सपोर्ट देकर बेवकूफ बनाना शुरू किया। जॉली ने विमी की मदद कम की और उनका शोषण ज्यादा किया। दावा किया जाता है कि उस ब्रोकर ने विमी से कहा कि अगर आप चाहती हैं कि आपको फिल्मों में ज्यादा काम मिले तो आप प्रोड्यूसर के साथ ज्यादा वक्त बिताएं तो आपको काम भी ज्यादा मिलेगा। उसका इशारा किस तरफ था आप अंदाजा लगा सकते हैं। और दावा ये भी किया जाता है कि विमी ने ऐसा किया भी
तुम तुम यहाँ क्यों आए हो?
तुम्हारा दिल बहलाने।
भी, लेकिन उससे भी उनके करियर को कुछ खास फायदा नहीं हुआ। कहा जाता है कि आर्थिक तंगी की वजह से विम्मी ने उस ब्रोकर की बात मान ली और खुद को बर्बादी की तरफ ढकेल दिया। लेकिन जब ये बात बॉलीवुड में फैली तो इससे उनका बचा खुचा करियर भी बर्बाद हो गया। एक वक्त पर महंगे कपड़े पहनने वाली, महंगी गाड़ियों में घूमने वाली और लाखों रुपए कमाने वाली हीरोइन अब ऐसे मुकाम पर पहुंच चुकी थी कि हर कोई हैरान था। विमी इस कदर गुमनामी में चली गईं कि कोई उनकी खोज खबर लेने वाला भी नहीं था। डिप्रेशन, करियर के खत्म होने और माली हालत खराब होने की वजह से विमी ने खुद को शराब के हवाले कर दिया। लेकिन महंगी शराब पीने के पैसे कहाँ थे, सो घटिया और सस्ती शराब पीने से उनकी तबीयत बिगड़ने लगी। आखिर में विमी के लीवर ने काम करना छोड़ दिया और वो बिस्तर पर पड़ गईं। कुछ दिनों बाद उन्हें मुंबई के नानावती हॉस्पिटल में जनरल वार्ड में देखा गया, जहां वो ज्यादा हालत खराब होने पर भर्ती हुई थीं। और इसी हालत में 22 अक्टूबर 1977 में विमी इस दुनिया को छोड़कर चली गईं। उस वक्त उनकी उम्र महज 33 यानी 33 साल की थी। दुर्भाग्य की हद तो तब हो गई जब विमी के पार्थिव शरीर को अर्थी तक नसीब नहीं हुई। फिल्म ब्रोकर जो पहले उनके साथ रहा था, उस जॉली ने विम्मी के शव को हाथ गाड़ी वाले ठेले में डाला और कुछ लोगों की मदद से श्मशान घाट तक ले गया, जहां उनका अंतिम संस्कार हुआ। हालांकि आगे की रस्में करने वाला भी कोई मौजूद नहीं था, क्योंकि इनके दोनों बच्चों को लेकर पति तो पहले ही कोलकाता जा चुके थे और विम्मी बिल्कुल अकेली रह गई थी। बता दें कि प्रेमी गंगाराम और क्रोधी नाम की दो फिल्में विम्मी की मौत के कुछ साल बाद रिलीज हुई थीं। इस तरह आखिरकार कुछ ही साल पहले की एक सुपरहिट हीरोइन इस दुनिया को इस तरह से छोड़कर चली गई थी जैसे वो लावारिस हो और उसे कोई जानता तक ना हो। लेकिन इस अदाकारा की मौत ने अपने पीछे कई तरह के सवाल भी छोड़े थे कि क्यों ज्यादातर फिल्मी कलाकारों की जिंदगी इतनी अनिश्चितताओं की भेंट चढ़ जाती है।
क्यों अति महत्वाकांक्षाओं का परिणाम हमेशा बुरा ही होता है और क्यों शोहरत, दौलत और नाम कमाने के बावजूद भी ज्यादातर बॉलीवुड कलाकारों का अंत दर्दनाक ही होता है?
समुद्र में कई तूफान आते हैं, कई कश्तियां डूब जाती हैं, फिर सतह बराबर हो जाती है जैसे कोई कश्ती डूबी ही न थी।
आपको क्या लगता है? अपनी राय comment बॉक्स में जरूर लिखें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। आपको ये कहानी कैसी लगी जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।